नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti PCS की पेशकश स्पेशल करंट अपडेट में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस कार्यक्रम के माध्यम से हम सप्ताह भर की महत्वपूर्ण करंट अफेयर की खबरों को लेकर बहुविकल्पीय रूप में आपके सामने प्रस्तुत करते हैं, जिसकी व्याख्यात्मक पक्ष को भी हम इसमें शामिल करते हैं। हमारी कोशिश होती है कि आपकी आगामी परीक्षा में ये करंट अफेयर्स के जो महत्वपूर्ण सवाल हैं वो आपके राह को और सुगम बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं इस सप्ताह के सफर को पहले प्रश्न के साथ। तो इस सप्ताह का पहला प्रश्न है पटल पर आपके सामने कि करकुमा उंगमेंसिस प्रजाति की खोज किस राज्य में की गई। विकल्प आपके सामने है मणिपुर, असम, नागालैंड या त्रिपुरा। इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है विकल्प सी आपका नागालैंड में करकुमा उंगमेंसिस प्रजाति की खोज की गई है। तो देखिए, शोधकर्ताओं ने नागालैंड में इस प्रजाति की खोज की है जिसका नाम क्या है? करकुमा सिंगमेंसिस। अब ये करकुमा वंश की एक नई प्रजाति है और नागालैंड के मोकोकचुंग जिले में उंगमा गांव है जहां पर इसकी खोज की गई है। इसको खोज करने वाले लोग कौन से हैं, खोजकर्ता कौन है? तो खोजकर्ता केरल के कोझिकोड स्थित मालाबार बॉटनिकल गार्डन और साथ ही इंस्टीट्यूट फॉर प्लांट साइंसेज तथा नागालैंड के फजल अली कॉलेज, ये सभी मिलकर यहाँ के जो शोधकर्ताओं की टीम थी उन्होंने मिलकर इसको नागालैंड में, देख सकते हैं आप, उंगमा गांव में इसकी खोज की है। अब करकुमा उंगमेंसिस की जहां तक बात है तो ये प्रजाति अदरक फैमिली से बिलोंग करती है और ये जिंजीबेरेसी से संबंधित है, जो कि अदरक फैमिली की इस वंशावली का, इस परिवार का नाम है। इसकी ऊंचाई की अगर बात करें तो पैंसठ से नब्बे सेंटीमीटर तक की इसकी ऊंचाई होती है और अगस्त से अक्टूबर तक, अर्थात जो बारिश का सीजन होता है, बरसात के मौसम में हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इस पौधे में पीले रंग के फूल भी खिलते हैं। और वनस्पति विज्ञान की दृष्टि से देखा जाए तो ये एक प्रकंदीय जड़ी बूटी है। प्रकंदीय का मतलब क्या होता है? प्रकंद उस भूमिगत तने को कहते हैं जो जमीन के अंदर होता है, अर्थात तने का ही एक प्रकार जो भूमिगत होता है उसको प्रकंद कहते हैं। तो इसकी कैटेगरी अगर देखें तो ये प्रकंदीय जड़ी बूटी है और भारत में जिंजीबेरेसी परिवार के इक्कीस वंश और लगभग दो सौ वर्ग हैं, तो इस तथ्य को भी आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस कंपनी के आई ड्रॉप को, एक आई ड्रॉप बनाया गया, उसको डीसीजीआई से मंजूरी भी मिल गई है, जो प्रेस बायोपिया से प्रभावित व्यक्तियों को पढ़ने के चश्मे पर निर्भरता कम करने में मदद करेगा। मतलब ऐसा कहा जा रहा है कि इस आई ड्रॉप को जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको जो चश्मे लगाने की आवश्यकता पड़ती है उसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, उस पर निर्भरता आपकी नहीं रहेगी। जो काम चश्मा करता है, जो फोकस डिस्ट्रैक्ट होता है उसको फोकस करने में चश्मा हमारी मदद करता है, वो काम अभी आई ड्रॉप करेगा। तो विकल्प आपके सामने है doctor Reddy's labs, Entod pharmaceuticals, Cipla limited या सन फार्मा। इनमें से किसने इसको बनाया है जिसको कि मान्यता मिल गई है डीसीजीआई के द्वारा? तो इसका सही विकल्प क्या है? विकल्प बी, एंटोड फार्मास्यूटिकल्स। तो आइए देखते हैं। तो दरअसल हाल ही में मुंबई स्थित कहां पर यह स्थित है? मुंबई में स्थित है। एंटोड फार्मास्यूटिकल्स ने घोषणा की है कि जो भारतीय औषधि महानियंत्रक हैं उनके द्वारा इस नए आई ड्रॉप को, हमारे द्वारा बनाए गए नए आई ड्रॉप को मंजूरी दे दी गई है। अब क्यों खास बात, इसकी खासियत क्या है? तो जो प्रेस बायोपिया होते हैं उससे प्रभावित जो व्यक्ति होते हैं उनको पढ़ने के लिए चश्मे की आवश्यकता पड़ती है। तो अब ये कहा जा रहा है कि प्रेस बायोपिया से जो लोग पीड़ित होंगे उनको अगर इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल करेंगे तो अब इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इसका नाम क्या है? तो ध्यान रखिएगा, प्रेसवू आई ड्रॉप इसका नाम है और भारत में यह अपनी तरह की पहली आई ड्रॉप है, इसलिए यह महत्वपूर्ण होता है। प्रेस बायोपिया की जहां तक बात है तो ये जैसे जैसे उम्र से इसका संबंध है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, 40 की उम्र तक आने के बाद लोगों को आंखों में धीरे धीरे पास की वस्तुओं पर ध्यान केंद्रित करने की जो क्षमता है उस क्षमता में कमी आने लगती है। तो इसी कमी को ये दूर करेगा। और सामान्यतः लोगों में प्रेस बायोपिया की जो समस्या कब होती है तो 40 की उम्र के आसपास ये इसके लक्षण हमको दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। इस प्रेसवू जो आई ड्रॉप है इसमें सक्रिय घटक क्या है? तो इसमें सक्रिय घटक जो है वो है पिलोकार्पाइन। पिलोकार्पाइन नाम का एक यौगिक है, इसको भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है। इस यौगिक का की वजह से ही ये अपना असर दिखाता है, क्योंकि ये यौगिक आइरिस मांसपेशियों को क्या करता है, सिकोड़ देता है। और सिकोड़ने के फलस्वरूप क्या होगा, पुतली के आकार को ये नियंत्रित कर लेगा, जिससे कि जो काम चश्मा करता है वो काम ये यौगिक कर देगा और हमारी जो फोकस होगी वो ठीक होगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में निर्मित संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई के पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र का नाम क्या है? यहां ध्यान रखेंगे आप कि यूएई का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, इसलिए भी यह महत्वपूर्ण है। विकल्प आपके सामने है अल नूर, अल खलीफा, बाराकाह या अमीरात वन। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है विकल्प सी, बाराकाह। देखिए ये संयुक्त अरब अमीरात का तो पहला है ही, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये अरब वर्ल्ड का भी पहला है परमाणु ऊर्जा संयंत्र, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। तो देखिए संयुक्त अरब अमीरात ने अपने पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र का काम सफलतापूर्वक पूर्ण कर लिया है। इसका नाम क्या है? तो बाराकाह इसका नाम है, बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र। और ये कहां स्थित है? तो अरब की खाड़ी में, अबू धाबी अमीरात के भीतर अल धाफरा में ये स्थित है। और अरब दुनिया का ये पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र होने के नाते महत्वपूर्ण हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर चार रिएक्टर हैं और चार रिएक्टर में से जो पहला परमाणु ऊर्जा जो रिएक्टर है, परमाणु ऊर्जा का जो संयंत्र यहाँ लगाया गया है वो कार्य करना शुरू कर चुका है। इसका निर्माण किसके सहयोग से किया गया है? तो दक्षिण कोरिया यहाँ पर इसमें सहयोगी है, उसके सहायता से इसको विकसित किया गया है। साथ ही साथ इस परमाणु ऊर्जा संयंत्र के माध्यम से आप देखेंगे कि 25% जो बिजली है उसका उत्पादन किया जाएगा। और ये जो मात्रा है, अगर इस मात्रा की तुलना की जाए तो न्यूजीलैंड की जो वार्षिक बिजली खपत है उस खपत के बराबर ये मात्रा होगी। और इसके निर्माण पर जो काम है वो काफी पहले से चल रहा था। कब से चल रहा था? तो वर्ष 2012 से इस पर काम शुरू हुआ था और 21 मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन को ये रोकने में मदद करेगा। तो ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण चीज है और अरब जगत का ये पहला है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। तो अरब जगत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र जिसका नाम बराका है, आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री सुरेश गोपी ने त्रिशूर में किसकी प्रतिमा के पुनर्निर्माण की योजना बनाई है? विकल्प आपके सामने है, एक प्रतिमा थी, वो प्रतिमा क्षतिग्रस्त हो गई, फिर से उस प्रतिमा का पुनर्निर्माण किया जाएगा। तो ये किसकी प्रतिमा थी? ये विकल्प आपके सामने है, अयिल्यम थम्पुरन, संथन थम्पुरन, मार्तंड वर्मा या स्वाति तिरुमाल। तो देखिए इसका स्वाति तिरुनाल, इसका सही विकल्प क्या है? संथन थम्पुरन, बी विकल्प आपका बिल्कुल सही है। देखिए इसमें केरल का जो त्रिशूर जगह है, केरल के त्रिशूर जो स्थान है, वहां पर इनकी एक मूर्ति थी जो क्षतिग्रस्त हुई, उसके बाद से ही जो कि संथन थम्पुरन की मूर्ति थी, तो यहां पर इस प्रतिमा के पुनर्निर्माण की बात की गई है। और साथ ही ये कहा गया है कि अब यहां पर इस जगह पर एक कांस्य प्रतिमा जो कि और भी बेहतर होगी और भव्य होगी, उसको स्थापित किया जाएगा। तो संथन थम्पुरन को आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। इनका जन्म सत्रह सौ इक्यावन में वेल्लारापिल्ली वडक्के कोविलकम यानी कोचीन राजघराने में अंबिका थम्पुरन और चेंडोज अनियान नंबूदरी के घर में हुआ था। इनका वास्तविक नाम ये नहीं था। वास्तविक नाम क्या था? राजाराम वर्मा कुंजी पिल्लई इनका वास्तविक नाम था। बाद में ये आज के समय में अगर बात करें तो संथन थम्पुरन के नाम से इनको जाना जाता है। इनका शासन कोचीन राज्य में था और सत्रह सौ उनहत्तर में ये मात्र 18 साल की उम्र में इस शासन के, इस यहाँ इस साम्राज्य के उत्तराधिकारी बन गए थे। साथ ही साथ अपने राज्य में इन्होंने काफी बेहतर काम किया, डच और अंग्रेजों के साथ महत्वपूर्ण संबंध भी बनाए और कोचीन राज की जो राजधानी थी त्रिपुनिथुरा थी, जो कि इस समय त्रिशूर के रूप में स्थानांतरित कर दी गई, त्रिशूर में स्थानांतरित कर दी गई। ये इन्हीं के काम, इन्हीं के समय पर यह काम किया गया था। अगला प्रश्न है, हर साल किस दिन विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया जाता है? आपसे तिथि पूछी जा रही है। विश्व में देखिए आत्महत्या की बढ़ती प्रवृत्ति एक चिंता का विषय है। इस पर चिंता करते हुए इस विशेष दिन को मनाया जाना प्रारंभ हुआ। आपको बताना है कब मनाया जाना प्रारंभ हुआ। विकल्प ए आठ मार्च, दस सितंबर, बारह अगस्त या पंद्रह अक्टूबर। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प बी आपका दस सितंबर। दस सितंबर वो दिन है जब विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस के रूप में मनाए जाने की बात की जाती है, मनाया जाना शुरू हुआ। अब देखिए यहाँ पर विश्व में जो आंकड़ा कहता है लगभग सात लाख से ज्यादा लोग आत्महत्या करते हैं हर साल। आप सोच सकते हैं कि इतनी ज्यादा तादाद आत्महत्या की क्यों है, तो ये एक चिंता का विषय है। इसका एक मुख्य कारण माना जाता है कि जो लोग अंतर्मुखी होते हैं, एकाकी जीवन जीते हैं, उनके में अवसाद ज्यादा होता है। अवसाद की स्थिति में वो इस प्रकार की गतिविधि, इस प्रकार के काम करने की तरफ मुखर होते हैं। अब ऐसे में इसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए, तो ऐसे लोगों से बातचीत का सिलसिला जारी रहना चाहिए। उनकी जो भी अंदर की पीड़ा है, जो बातें हैं, वो उनकी बाहर आनी चाहिए। ऐसी कंडीशन में यह माना जाता है कि जो सुसाइडल टेंडेंसी होती है उसमें कमी आती है। तो इस लिहाज से इसी बात को ध्यान में रखते हुए 10 सितंबर का दिन निर्धारित किया गया कि विश्व आत्महत्या की रोकथाम के लिए इस दिन को पूरी तरह से समर्पित किया जाए।
इस वर्ष की थीम क्या थी? तो थीम थी आत्महत्या पर कहानी बदलना, changing the narrative on suicide. इसका उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य हिसाब से बात है कि जो आत्महत्या की प्रवृत्ति है उसको रोकने के लिए, इस कलंक को समाप्त करने के लिए खुली बातचीत को प्रोत्साहित करने के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना, कि खुली बातचीत लोगों से करना कितना महत्वपूर्ण है। हमें भी मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, जैसा कि आप जानते हैं कि मैकाइवर पेज ने कहा था कि man is a social animal, अगर मनुष्य सामाजिक नहीं होता तो वो पशु होता। तो इसलिए बातचीत का सिलसिला जो भाषा के माध्यम से एक दूसरे से हम अपनी पीड़ाओं को कह पाते हैं, मनुष्य होने की वजह से ही ये विशेष गुण हमको मिला है। तो इस वजह से ये बताया गया है कि इसका बहुत महत्व है। तो खुली बातचीत को प्रोत्साहित करने के लिए, इस महत्व को के विषय में जागरूकता बढ़ाने के लिए 10 सितंबर के दिन को डेडिकेट किया गया। आप देखिए, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस की स्थापना कब हुई? तो साल 2003 में इसको स्थापित किया गया और इसकी स्थापना विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के साथ मिलकर की गई है। अब ये संदेश देता है कि आत्महत्या को कैसे रोका जाए। WHO की जहां तक बात है तो याद रखेंगे 7 अप्रैल 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ की एक विशेष एजेंसी है जिसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, क्रिटिकल मिनरल मिशन के तहत किन खनिजों की आपूर्ति पर विशेष ध्यान दिया जाएगा? विकल्प आपके सामने है, ए सोना और चांदी, बी लोहा और एल्यूमिनियम, सी तांबा, लिथियम, कोबाल्ट, निकल और दुर्लभ पृथ्वी के तत्व, या डी कोयला और पेट्रोलियम। तो जाहिर सी बात है आपसे पूछा जा रहा है कि क्रिटिकल मिनरल मिशन, इसका मतलब इसमें जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं वही शामिल हैं। तो विकल्प सी इस लिहाज से जिसमें तांबा, लिथियम, कोबाल्ट, निकल और अन्य पृथ्वी के दुर्लभ तत्व शामिल हैं, उसके बारे में यहां बात की जा रही है। अब देखिए 2024-25 में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने भी क्रिटिकल मिनरल मिशन की स्थापना की घोषणा कर दी थी। और क्रिटिकल मिनरल मिशन जो है ये केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई एक पहल है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य यह है कि जितने इस प्रकार के क्रिटिकल मिनरल्स हैं, जैसे तांबा हो गया, लिथियम हो गया, निकल हो गया, कोबाल्ट हो गया, या पृथ्वी पर पाई जाने वाली अन्य जो दुर्लभ वस्तुएं हो गई, इन महत्वपूर्ण खनिजों की पर्याप्त आपूर्ति को कैसे बनाए रखा जाए, इनकी आपूर्ति होती रहे निर्बाध गति से, इस बात पर फोकस करना है। अब देखिए, जैसा कि आर्थिक विकास का ये जो युग है, यहाँ पर इन जितने भी इस प्रकार के क्रिटिकल मिनरल्स हैं उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि आप देखेंगे कि बहुत सारी ऐसी जगहें हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हों या अन्य बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक की फील्ड में ऐसी चीजें हैं जहां पर इन मिनरल्स का इस्तेमाल किया जाता है, रक्षा क्षेत्र में इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सभी जगहों पर इनकी आपूर्ति हो, इसलिए इनका महत्व काफी है। तो अभी क्या कंडीशन है? तो अभी भारत इन क्रिटिकल मिनरल्स में पूरी तरह से आयातक की भूमिका में है, मतलब हम इनको बाहर से आयात करते हैं और उसी पर हमारी निर्भरता है। तो अगर बाहर से आयात होना बंद हो जाए तब क्या होगा? तो ऐसी स्थिति में इसके विकल्प भी हमें तलाशने होंगे, इसलिए इस पर विशेष ध्यान दिया गया है और ये मिशन शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, दुनिया की पहली न्यूक्लियर क्लॉक किस संस्थान द्वारा विकसित की जा रही है? विकल्प ए हार्वर्ड विश्वविद्यालय, विकल्प बी कोलोराडो बोल्डर विश्वविद्यालय और एनआईएसटी, या विकल्प सी एमआईटी, या विकल्प डी एनएएसए अर्थात नासा।
तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी, कोलोराडो बोल्डर विश्वविद्यालय और एनआईएसटी। अब दुनिया की पहली न्यूक्लियर क्लॉक, अभी तक हम क्या करते हैं, अभी तक हम एटॉमिक घड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अब बात न्यूक्लियर क्लॉक पे आ गई है और ये दुनिया की पहली न्यूक्लियर क्लॉक होगी अगर ये बन जाएगी तो। अभी तक इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है, सारे संसाधनों को जुटाया जा चुका है, इस दिशा में गतिशील है मामला, लेकिन अभी ये बना नहीं है। तो देखिए कोलोराडो बोल्डर विश्वविद्यालय और एनआईएसटी, इसका सही विकल्प बी आपका उत्तर होगा। कोलोराडो बोल्डर विश्वविद्यालय और राष्ट्रीय मानक एवं प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईएसटी के वैज्ञानिकों ने इसे बनाने के लिए जितने भी आवश्यक कामकाज हैं उसको सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। इसके निर्माण के लिए जो भी घटकों की आवश्यकता है, जो सामग्रियों की आवश्यकता है, वो सारे घटक जुटा लिए गए हैं, इक्विपमेंट जुटा लिए गए हैं, कंपोनेंट्स जुटा लिए गए हैं। अब न्यूक्लियर क्लॉक होता क्या है? तो न्यूक्लियर न्यूक्लियर क्लॉक जो होता है, ये घड़ियां परमाणु के नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आप जानते हैं कि होते हैं, तो उनमें जो ऊर्जा परिवर्तन है उस ऊर्जा परिवर्तन का उपयोग करके ये कार्य करेगी। अर्थात नाभिक के अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं उनके अंदर होने वाले जो एनर्जी में चेंज है ये उसका इस्तेमाल करेगी, उस आधार पर इसको विकसित किया जाएगा। और इस घड़ी को बनाने में थोरियम नाभिक की क्वांटम ऊर्जा अवस्थाओं के बीच मापन का उपयोग किया गया है। वर्तमान समय में जैसा कि आप जानते हैं कि हम किन घड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो एटॉमिक घड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये उससे और आगे की बात की जा रही है। अगला है प्रश्न, अग्नि चार मिसाइल किस प्रकार की मिसाइल है? तो देखिए अग्नि चार मिसाइल की जहां तक बात है तो विकल्प आपके सामने है, ए लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल, बी मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल, सी कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल या डी क्रूज मिसाइल। सही विकल्प क्या है? तो सही विकल्प है इसका बी, मध्यम दूरी की ये बैलिस्टिक मिसाइल है। क्यों चर्चा में आई है? क्योंकि हाल ही में आप देखेंगे भारत का जो उड़ीसा का चांदीपुर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज है, वहां से इस मध्यम दूरी की जो बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि चार, इसका एक सफल प्रक्षेपण किया गया है, इस वजह से इसकी चर्चा हो रही है। अब यह परीक्षण कहां, किसके देखरेख में हुआ? तो डीआरडीओ द्वारा सामरिक बल कमान की निगरानी में किया गया। कैसी मिसाइल है ये? तो सतह से सतह पर मार करने वाली, ध्यान देंगे आप इस चीज को, सतह से सतह पर मार करने वाली ये बैलिस्टिक मिसाइल है। मारक क्षमता कितनी है? तो मैक्सिमम 4000 किलोमीटर तक ये इसकी मारक क्षमता है, यहाँ इसकी इस दूरी तक ये मार सकती है अपने टारगेट को, और परमाणु हथियार ले जाने में भी ये सक्षम है। साथ ही साथ डीआरडीओ और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड का एक संयुक्त प्रयास है, अर्थात डीआरडीओ और भारत डायनेमिक्स लिमिटेड मिलकर इसको डेवलप किए हैं, विकसित किए हैं। इसका वजन 17,000 किलोग्राम है, लंबाई छियासठ फीट है, अधिकतम 900 किलोमीटर की ऊंचाई तक सीधी उड़ान भर सकती है। और इसका पहले परीक्षण की अगर बात करें तो 2011 में पूर्वी राज्य उड़ीसा के तट पर व्हीलर द्वीप से इसका पहला परीक्षण हुआ था। अगला प्रश्न है, हाल ही में अमेरिकी शोधकर्ताओं ने रूस की किस परमाणु मिसाइल की तैनाती का पता लगाया है? विकल्प आपके सामने है nine M three seventy Burevestnik, R S twenty four Yars, R thirty six M two वायरेट वाइटेर या थ्री एम फिफ्टी फोर कैलिबर। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है विकल्प A, nine M three seventy Burevestnik. अब देखिए ये अमेरिकी शोधकर्ता हैं, इन्होंने प्लेनेट लैब से प्राप्त उपग्रह के कुछ चित्र थे, उसके आधार पर इसका पता लगाया है। और ये रूस की जो बुरेवेस्टनिक परमाणु मिसाइल है, इसकी तैनाती हुई है, इस बात का प्रमाण इन लोगों ने दिया है। अब ये निर्माण परियोजना वोलोग्दा 20 और चेपसारा नामों से भी जानी जाती है। ये मास्को से कहाँ स्थिति है? तो मास्को से 745 किलोमीटर उत्तर में ये स्थित है। और इस, इस मिसाइल की विशेषताओं पर एक नजर डालते हैं तो इस मिसाइल की विशेषता में कुछ खास बात है, जैसे ये क्रूज मिसाइल है, इसकी लंबाई कितनी है? 12 मीटर है, व्यास 1 से 1.5 मीटर है। उड़ान ऊंचाई की अगर बात करें तो सतह के समानांतर 50 से 100 मीटर के बीच ये उड़ान कर सकती है। मिसाइल की क्षमता की बात करें तो ये रूट परिवर्तन कर सकती है, बीच में अपना रास्ता बदल सकती है। मिसाइल अप्रत्याशित रूप से अपना रास्ता बदलने की क्षमता रखती है, ये इसको विशेष बनाती है। इसके अलावा ऊर्जा के स्रोत की बात करें तो इसमें ऊर्जा के रूप में परमाणु ईंधन का उपयोग किया जाता है। लॉन्च प्रणाली क्या है? तो छोटे ठोस ईंधन वाले रॉकेट द्वारा इसको लॉन्च किया जा सकता है। रेंज की अगर बात करें तो 20,000 किलोमीटर तक इसकी रेंज है। ये international institute for strategic studies ये बात कहता है कि इसकी अनुमानित जो रेंज है वो 20,000 किलोमीटर तक है। और लॉन्च प्लेटफॉर्म की बात करें तो इसको जमीन आधारित ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर से वाहनों से भी लॉन्च किया जा सकता है। इस मिसाइल को 2018 में राष्ट्रपति पुतिन द्वारा पहली बार सेना में शामिल किया गया था। तो आप देख सकते हैं इस मिसाइल में कितनी विशेषताएं हैं। इस लंबी दूरी तक मार करने की क्षमता, आसानी से इसको लॉन्च करने की क्षमता, वाहनों से भी लॉन्च किया जा सकता है, तो ये इसको विशेष बनाती है। कभी भी अपना रास्ता बदल सकती है, तो ये मिसाइलें इसकी जो घातकता है उसमें और वृद्धि करती हैं। अंत में हमारी बारी होती है अभ्यास प्रश्न की। आपसे एक अभ्यास प्रश्न पूछते हैं जिसका जवाब हम आप पर इसकी जिम्मेदारी छोड़ते हैं कि आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। प्रश्न आज का है कि कोलोराडो बोल्डर विश्वविद्यालय और एनआईएसटी के साथ किस अन्य संस्थान ने हालिया न्यूक्लियर क्लॉक के विकास में भाग लिया? विकल्प आपके सामने है स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय, कैलटेक, एफजाल अली कॉलेज या भारतीय विज्ञान संस्थान। तो आप इसका सटीक उत्तर देंगे। इससे पहले कि हम आज के सेशन को समाप्त करें, आपके लिए एक जानकारी हम दे दें कि हिंदी दिवस के उपलक्ष्य में Drishti ias की तरफ से आपको दी जा रही है छूट। आप देख सकते हैं कि यूपी पीसीएस, आरएएस और mppsc के जीएस फाउंडेशन कोर्स जो कि लाइव ऑनलाइन है, इस पर भी आपको छूट मिल रही है चालीस फीसदी की। इसके लिए आपको दृष्टि लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होगा। साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाके आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, अपनी सीट सुनिश्चित कर सकते हैं। इस छूट की तिथि तेरह और चौदह सितंबर निर्धारित की गई है, तो चौदह सितंबर आज तक ये छूट उपलब्ध है। साथ ही अधिक जानकारी के लिए आप इस दिए गए नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं, eight seven five zero one eight seven five zero one या eight zero one zero four four zero four four zero पर। तो इस छूट का आप लाभ उठाएं। साथ ही कमेंट बॉक्स में प्रश्न का जवाब देना ना भूलें। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।